तोधे। आज दिल किया कि दिल से दिल की बात की जाए यह दिल ही तो है घिसमें इतना सारा प्यार भरा है। दिल हंशन सही कहता है इसलिए दिल की बात सुनों और किसी का भी दिल न तोड़ो। अमेरिका में अभी कुछ समय पहले एक यंग लड़की का हर्ट ट्रांस्प्रांट हुआ और उसका हर्ट ट्रांस्प्रांट सेसस्फुल रहा। लड़की स्वस्त जीवन जीने लगी। कुछ दिनों बाद उसने अपने पेरेंट्स को पताया, मुझे ऐसा सपना बार-बार आता है कि मुझे पर गोली चिराई जा रही है। घोली मारने वाले हर बार सेम होते हैं और बहुत क्लियरली दिखाई भी देते हैं। बच्ची के पेरेंट्स ने डॉक्टर्स से कंसल्ट किया। डिटेल्ड इन्वेस्टिकेशन में पाया कि जिस डॉनर का हर्ट उसे लगाया गया था उस यंग लड़की का मर्डर गोली मारने से हुआ था। अंतता डॉनर लड़की के मर्डर को इन्वेस्टिकेट करने वाली पुलिस टीम ने इस बच्ची दोरा बताई पहचान के बेस पर स्केच बनाकर असली मर्डर करने वाले दोनों लोगों को अरेस्ट कर लिया। एक अन्य वेक्प्टी ने जिसमें हर्ड ट्रास्पांड किया गया था, उस ने बताया किए अचल पहले हर्ड ट्रास्पांड कर वाया था। ऐसी कहानियों से प्रशन उठते हैं कि क्या हर्ट में मेमरी होती है क्या आँखों से देखी वे ब्रेन द्वारा यादास्त में संभाली हुई घड़ना है हर्ट में भी स्टोर हो जाती है और फिर दूसरे शरीर के ब्रेन को सपनों के रूप में टरांसमिट कर सकती है क्या इंसान की आथिंग दिल की मेमरी में होती है जो नई बाड़ी से भी वही काम करवाती है या जहुत का एसास करवाती है latest biological research के इसाब से हमारे शरीर में 50 trillion cells हैं जो independent entities है और cellular memory theory के इसाफ से सब cells की memory होते हैं पर cell vibration बेचता है हमें अभी ये जानकारी है कि दिल धड़कता भी है, सोचता भी है और याद भी रखता है इसलिए क्यों न दिल का ध्यान रखें यदि दिल सच बोलता है, सही दिशा दिखाता है, प्यार से बरा है तो सभी के दिल अच्छे हुए, इसलिए हमें किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए दुसरे के जिस वेवार से हम दुखी हैं, वो क्या उसने हमें दुखी करने की intention से किया था या अंजाने में हुआ, मजबूरी में हुआ, या किसी situation की वज़ा से फिर ऐसा क्यों होता है, कि हमारे साथ जैसे ही बुरा हुआ, हम नफरत और बदले की भावना से भर जाते हैं मन में चल रहे विचारों के transfer के बारे में, नई research से ये सामने आया है कि विचारों को दुसरे तक पहुंचाने के लिए, भाशा की जरूरत नहीं होती है बहुत से thoughts अपने आप vibrations के माध्यम से target तक पहुंचाते हैं भाशा तो अनेकों बार हमारे thoughts को सही से translate या convey भी नहीं कर बाते हैं तभी तो हमें ये कहना बढ़ता है, नहीं भाई, मेरा ये मतलब नहीं था बहुत कुछ हमारे देखने सुनने की observation से दूर है जिसे दिल की vibration से बेजा जाता है और दिल द्वारा ही receive किया जाता है हमारा brain दिल के उन signals को नहीं पकड़ पाता है हमें लगता है कि पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है इसलिए सर आपने सुना होगा, लोग कहते हैं बस यूँ ही मन खराब हो गया था बैटे बैटे आज मूड ठीक नहीं है नचाने मुझे क्या हो जाता है, क्या करूँ कुछ समझ नहीं आता या फिर लोग यह भी कहते मिलेंगे आज मूड बहुत अच्छा है चलो कहीं celebrate करते हैं अपना तो दिन है आज आज सब अच्छा ही हो रहा है हमारे मूड का एका एक अच्छा हो जाना इसका एक कारण ये भी हो सता है उस समय कुछ लोग हमारे बारे में अच्छा सोच रही होंगे क्योंकि हमने कभी ना कभी उनकी है जरूर की होगी उनकी positive vibration हम तक पहुंच रही है जब हमारा मूड खराब होने लगता है तो शायद इससे opposite कुछ हो रहा होता है इसलिए खुश रहने के लिए और अच्छा मैसूस करने के लिए हमें चाहिए कि हम दूसरों की help करें अपने कर्मों की account में अच्छे कर्मों के credit points बढ़ाएं ताकि हमारा मन ज्यादतर समय अच्छा बना रहे हमारे mood का एक अच्छा हो जाना इसके कर्ण ये भी हो सकता है कि उस समय कुछ लोग हमारे बारे में अच्छा सोच रहे हैं thankful हैं क्योंकि हमने कभी न कभी उनकी help जरूर करी होगी उनकी positive vibration हम तक जरूर पहुँच रही होती है जब हमारा mood खराब होने लगता है तो शायद इससे opposite कुछ हुआ होता है इसलिए कुछ रहने के लिए और अच्छा मैसूस करने के लिए हमें चाहिए कि हम दूसरों की help करके अपने कर्मों के account में अच्छे कर्मों के credit points बढ़ाएं ताकि हमारा मन जादतर समय अच्छा बना रहे अच्छे कर्मों काफल अच्छा ही होता है यदि अच्छे कर्मों काफल हमें reward के रूम में नहीं मिला तो समझो के credit point term deposit में convert हो गई है जो कुछ समय बाद अच्छे खासे interest के साथ मिलेंगे ये जानने के लिए कि क्या सच में किसी के बारे में अच्छा सोचने बोलने से उस व्यक्ति को अच्छी feeling आएगी और ऐसा क्यों होता है चलो आज एक practical experiment कर रहे हैं ये वीडियो देखने के बाद आप अपने एक best teacher के बारे में सोचें उनकी अच्छी बातें याद करें अपने आसपास के लोगों के सामने उनका जिकर करें उनकी सची appreciation करें शाम होते होते अपने आसपास अपने प्यारे से best teacher की अच्छी सी image create कर दें अब आप उन teacher से contact करें personally या telephone से बस उनसे इतना जरूर पूछ लेना Sir, आज कैसी feeling रही उनका जवाब सुनकर आपको हरानी होगी और उपर लिखे research findings पर विश्वास हो जाएगा अच्छा बोलने के साथ साथ ये जरूरी है कि हम लोगों के बारे में अच्छा सोचें भी यदि हम किसी से डरते हैं नफरत करते हैं बुरा सोचते हैं लेकिन बात करते हुए अच्छी बाशा और अच्छे शब्दों का प्रयोग करते हैं यह भी वो person बुरा ही समझता है क्योंकि हमारी सोच की vibration उस तक पहुंच रही होती हैं इसलिए मनोवेग्यानी कि रिकमेंड करते हैं कि हमें दिल और बाशाक में सिंक्रोनाइजेशन लाना होगा सिंक करना होगा मन की विचारा को पॉजिटिव करना होगा फिर हमारे इंटेंडिड और एक्चुल इंपेक्ट में फर्क नहीं रहेगा खुश रहने का एक सिंपल मंत्रा है कि आप सोचें अच्छा अच्छा सोचें और अच्छा बोलें फिर भी कोई आपसे बुरा कहता है तो वो उसका इश्यू है हम कभी भी अपना बिहेवियर वे अपनी स्वीटनेश को नहीं चोड़ें इसलिए हमने कहा कि दिल की बात जरूर सुनें दिल में अपनी सोच वे मेमरी होती है जिससे वो सही सला देता है हमेशा अपने दिल में पॉजिटिव, कंस्ट्रक्टिव और इन्नोवेटिव आइडियाज के विचार लाएं अच्छी फिलीज के साथ दिल खुश रहेगा सुस्त रहेगा और हम बहुत सारी साइको स्रमेटिक बिमारियों से बचे रहेंगे यदि आप ऐसी educational, informative and motivational कहानिया वे जानकारिया पसंद करते हैं तो हमारे चैनल डॉक्टर आखा को सब्सक्राइब करें लाइक करें और मित्रों के साथ शेयर करें तैंक यू